एवरीवन, कैसे हैं आप सब? उम्मीद करती हैं आप सब ठीक होंगे। आज के करंट अफेयर सेशन में आपका स्वागत है। आज हम बात करने वाले हैं सभी अंतरिक्ष मिशन 2024, all space mission 2024 के बारे में बात करने वाले हैं। बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है, बहुत हेल्पफुल टॉपिक। अगर आप कोई भी एग्जाम की तैयारी कर रहे हो, उस हर एग्जाम के लिए बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है ये। बिल्कुल लास्ट तक बने रहना। चलिए शुरू करते हैं। So the first question is, ISRO द्वारा घोषित भारत के चंद्रयान फोर मिशन का मुख्य लक्ष्य क्या है, जिसे 2040 में लॉन्च किया जाना है? बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन। तो उसका लक्ष्य पूछ रखा है चंद्रयान फोर का कि क्या है। चंद्रमा पर अंतरिक्ष यात्री को उतारना और नमूने एकत्र करना, to land an astronaut and collect sample on the moon. ठीक, नेक्स्ट है प्रोबा थ्री मिशन, जिसे इसरो के पीएसएलवी पे लॉन्च किया जाएगा, किस अंतरिक्ष एजेंसी से जुड़ा हुआ है? बहुत important question, European space agency से जुड़ा हुआ है। इसके बारे में हम थोड़ा देख लेते हैं। मिशन का नेम है प्रोबा थ्री मिशन, लॉन्च किया गया है यूरोपियन स्पेस एजेंसी के द्वारा। अगर हम प्रोबा की बात करें तो इसकी फुल फॉर्म है project for on board autonomy. Rocket कौन से रॉकेट के द्वारा लॉन्च किया गया है? PSLV of ISRO, PSLV polar satellite launch vehicle के द्वारा लॉन्च हुआ है यूएसए के कैप कैनावेरल के द्वारा। इस लॉन्च का उद्देश्य एक कृत्रिम सूर्य ग्रहण बनाकर सूर्य के कोरोना, उसके बाहरी वातावरण का अध्ययन करना। ठीक, नेक्स्ट है अंगारा ए फाइव अंतरिक्ष रॉकेट का प्रक्षेपण किस देश में हुआ है? तो ये हुआ है रशिया में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, विश्व के पहले लकड़ी के उपग्रह वर्ल्ड फर्स्ट वुडन सैटेलाइट को कक्षा में प्रक्षेपित करने के लक्ष्य वाले मिशन का नाम क्या है? इसका नाम है लिग्नोसेट। लॉन्च किया गया है NASA and Japan aerospace exploration agency के द्वारा। यह उपग्रह मंगोलिया लकड़ी से बना हुआ, पूछ सकते हैं कि कौन सी लकड़ी से बना हुआ है। ठीक, नेक्स्ट है, भारत अप्रैल 2024 में स्पेस एक्स रॉकेट पर किस कंपनी द्वारा विकसित अपना पहला जासूसी उपग्रह लॉन्च करने की तैयारी कर रहा है? जहां भी फर्स्ट आता है वो अपने में ही इंपॉर्टेंट हो जाता है। यहाँ फर्स्ट स्पाई सैटेलाइट हो रहा है तो ये क्वेश्चन पूछ रखा है किस कंपनी द्वारा विकसित करने वाला है, कंपनी का नाम पूछ रखा है, टाटा एडवांस सिस्टम लिमिटेड के द्वारा। नेक्स्ट है, फरवरी 2024 में महासागरों और वायुमंडल का सर्वेक्षण करने के लिए नासा द्वारा प्रक्षेपित उपग्रह का नाम क्या है? तो उस उपग्रह का नाम पूछ रखा है जो सर्वे करेगा ओशियंस एंड एटमॉस्फेयर का, तो उसका नाम है पेस। ठीक, तो पेस सैटेलाइट, अगर हम पेस की फुल फॉर्म देखें, plankton aerosol cloud ocean ecosystem, launch हुआ है नासा के द्वारा और लॉन्च हुआ है फैल्कन नाइन रॉकेट के द्वारा, लॉन्च हुआ है यूएसए के कैप कैनावेरल के द्वारा। इसका मेन लक्ष्य क्या है? ध्रुवीय कक्षा के विश्व के महासागरों और वायुमंडल का अभूतपूर्व विस्तार से अध्ययन करना। ठीक है, जितने भी वर्ल्ड के ओशियंस हैं, एटमॉस्फेयर है, उनके बारे में स्टडी करना।
नेक्स्ट है, किस देश ने जाइलोंग थ्री रॉकेट विकसित किया जिसे हाल में फरवरी 2024 में नौ उपग्रह को कक्षा में लॉन्च किया है? तो यहाँ पर पूछ रखा है देश का नाम, आपसे कुछ भी पूछा जा सकता है, या सैटेलाइट का नाम पूछ लिया जाएगा, रॉकेट का नाम पूछ लिया जाएगा, देश का नाम पूछ लिया जाएगा। मैंने हर एक क्वेश्चन ऐड कर रखा है, ठीक है। यहाँ देश का नाम पूछ रखा है तो देश का नाम है चाइना। नेक्स्ट है, जनवरी 2024 में जापान के सूचना संग्रह उपग्रह ऑप्टिकल एट को ले जाने वाले H I I A rocket mission का प्राथमिक उद्देश्य क्या है? अगेन क्वेश्चन देखिए कैसे पूछ रखा है, यहाँ पर उद्देश्य पूछ रखा है तो intelligence gathering for national security इसका मेन मोटिव या फिर ऑब्जेक्टिव है। अगर हम इसके बारे में देखें, ऑप्टिकल एट सैटेलाइट के बारे में देखें, लॉन्च हुआ है जापान से, लॉन्च किया गया है एच आई आई रॉकेट के द्वारा, लॉन्च हुआ है यूएसए के कैप कैनावरल के द्वारा। इसका मेन पर्पस क्या है? मुख्य रूप से खुफिया जानकारी जुटाने के लिए डिजाइन किया गया है ऑप्टिकल एट सैटेलाइट को। नेक्स्ट है, किस मध्य पूर्व देश ने महदा, कायहान टू और फतेह वन नामक तीन उपग्रहों का सफलतापूर्वक अंतरिक्ष में लॉन्च किया है? अगेन यहाँ देश का नाम पूछ रखा है, ईरान ने, ठीक है, और सिमोग्रह रॉकेट के द्वारा। तो नेक्स्ट क्वेश्चन इज, किस संगठन ने P S L B orbital experimental module, जिसको पोएम थ्री बोलते हैं, पोएम थ्री में hundred watt polymer electrolyte membrane fuel cell का सफलतापूर्वक प्रशिक्षण किया, जो हाइड्रोजन और ऑक्सीजन गैसों का उपयोग करके अंतरिक्ष में बिजली पैदा करता है। तो यहाँ ऑर्गेनाइजेशन का नाम पूछ रखा है, तो इसरो ने, ठीक। नेक्स्ट है, इसरो के नए अध्यक्ष के रूप में किसे नियुक्त किया गया? बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, एच सोमनाथ जी को। अगर हम देखें विक्रम अंबालाल साराभाई जो इसरो के सबसे पहले चेयरमैन रहे, या तो फर्स्ट चेयरमैन का पूछा जाता है या फिर करंट का पूछा जाता है। ये फर्स्ट चेयरमैन रहे इसरो के और अभी करंट के एस सोमनाथ जी हैं। अगर इसरो की फुल फॉर्म देखें हम, Indian space research organisation form हुई थी 15 अगस्त 1969 में, हेडक्वार्टर कर्नाटक के बेंगलुरु में है। इसका मोटो है space technology in the service of humankind. Next है, भारत के अगली पीढ़ी के भारी संचार उपग्रह जी सेट ट्वेंटी का प्रक्षेपण कौन करेगा और प्रक्षेपण के लिए किस रॉकेट का उपयोग किया जाएगा? दो क्वेश्चन इसमें इंक्लूड है। पहले तो कौन करेगा इसको लॉन्च कौन करेगा, ठीक है, और कौन से रॉकेट के द्वारा लॉन्च किया जाएगा, दोनों क्वेश्चन है। स्पेस एक्स करेगा और फाल्कन नाइन रॉकेट के द्वारा किया जाएगा लॉन्च। अगर सैटेलाइट का नाम देखें, जी सेट ट्वेंटी है, कम्युनिकेशन सैटेलाइट है, डेवलप किया गया इसरो के द्वारा, लॉन्च किया जाएगा स्पेस एक्स के द्वारा और लॉन्च किया जाएगा फाल्कन नाइन रॉकेट के द्वारा। नेक्स्ट है, भारत के पहले एक्सरे पोलारोमीटर सैटेलाइट का नाम क्या है जिसे इसरो द्वारा जनवरी 2024 में लॉन्च किया गया? तो इसका नाम है एक्सपोसेट।
तो सैटेलाइट का नाम है x ray polarimeter satellite XPoSat, develop किया गया इसरो के द्वारा, लॉन्च हुआ है पीएसएलवी रॉकेट के द्वारा, लॉन्च साइट इसकी रही Satish Dhawan space centre. Next है, नासा के उस मिशन का नाम क्या है जिसे गॉड ऑफ केओस नामक क्षुद्रग्रह को रोकने के लिए दोबारा लॉन्च किया गया था? तो यहाँ पर मिशन का नाम पूछ रखा है, तो इसका नाम है ओसिरिस एपेक्स। ठीक, नेक्स्ट है, दिसंबर 2023 में चीन और मिस्र द्वारा लॉन्च किए गए संयुक्त रूप से विकसित उपग्रह का नाम क्या है? तो चाइना और इजिप्ट इन दोनों ने मिक्स करके या फिर कोलैबोरेट करके बनाया था, तो उसका नाम है मिस्र सेट टू। अगर हम देखें इसका मिस्र सेट टू सैटेलाइट का लॉन्च किया गया चाइना एंड इजिप्ट के द्वारा, लॉन्च हुआ है लॉन्ग मार्च टू सी रॉकेट के द्वारा, लॉन्च हुआ है चाइना के जुएकॉन सैटेलाइट लॉन्च सेंटर के द्वारा। यह एक सुदूर संवेदन उपग्रह है या फिर रिमोट सेंसिंग सैटेलाइट कह सकते हैं इंग्लिश में आप। मैंने दोनों लैंग्वेज में रख रखा है, इंग्लिश में भी हिंदी में भी। मिस्र द्वारा देश की भूमि और संसाधन प्रबंधन, जल संरक्षण, कृषि उत्पादक और तटीय पर्वतीय निगरानी को आगे बढ़ाने के लिए उपग्रह का प्रयोग किया जाएगा, क्योंकि पूछ सकते हैं इसका पर्पस क्या है। नेक्स्ट है, फरवरी 2024 में इसरो द्वारा G S L V F fourteen INSAT three D S mission किस प्राथमिक उद्देश्य के लिए लॉन्च किया गया था? अगेन यहाँ पर एक एम पूछ रखा है, तो ये वेदर फोरकास्ट के लिए। ठीक, INSAT three D S satellite launch हुआ इसरो के द्वारा, लॉन्च हुआ ये जी एस एल वी रॉकेट के द्वारा, लॉन्च रहा ये सतीश धवन स्पेस सेंटर से। नेक्स्ट क्वेश्चन है, गैनीडी पलाडा के 878 दिनों के पिछले रिकॉर्ड को पीछे छोड़ते हुए फरवरी 2024 में अंतरिक्ष में सबसे अधिक समय बिताने का विश्व रिकॉर्ड किसने बनाया है? तो ये बनाया है ओलेग कोनोनेंको ने। ठीक है, रूसी के हैं ये, रूसी अंतरिक्ष यात्री है ओलेग कोनोनेंको ने अंतरिक्ष में सबसे अधिक समय तक रहने का विश्व रिकॉर्ड तोड़ दिया। नेक्स्ट है, फरवरी 2024 में किस देश ने चंद्रमा पे अंतरिक्ष यान स्लिम उतारा, जो चंद्रमा पे सफलतापूर्वक उतरने वाला पांचवा देश बन गया है? ठीक, बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, तो जापान ने उतारा। Smart lander for investigation moon SLIM, जिसकी फुल फॉर्म है ये smart lander for investigation moon mission, Japan के द्वारा लॉन्च किया गया है। H I I A two zero two rocket के द्वारा लॉन्च हुआ है। ये जापान के त्यांग सीमा स्पेस सेंटर से लॉन्च हुआ। ठीक, नेक्स्ट है, किस अंतरिक्ष एजेंसी ने जनवरी 2024 में क्रू ड्रैगन कैप्सूल फ्रीडम को अंतर्राष्ट्रीय अंतरिक्ष स्टेशन तक ले जाने के लिए एक्सियोम स्पेस का एक्सिम थ्री मिशन लॉन्च किया? ठीक, बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, यहाँ पे अंतरिक्ष एजेंसी का नाम पूछ रखा है, स्पेस एक्स के द्वारा।
एक्स थ्री मिशन जो कि लॉन्च हुआ स्पेस एक्स के द्वारा, फाल्कन नाइन रॉकेट के द्वारा लॉन्च हुआ है, लॉन्च हुआ है यूएसए के कैनेडी स्पेस सेंटर से। क्रू ड्रैगन कैप्सूल जिसे फ्रीडम नाम दिया गया, जो फाल्कन नाइन रॉकेट के ऊपर अंतरिक्ष में भेजा गया। तो द नेक्स्ट क्वेश्चन इज, किस अंतरिक्ष एजेंसी ने जनवरी 2024 में क्रू ड्रैगन कैप्सूल फ्रीडम को अंतर्राष्ट्रीय अंतरिक्ष स्टेशन तक ले जाने के लिए एक्सियोम स्पेस का एक्स थ्री मिशन लॉन्च किया है? इसको मैं पूरा डिटेल में बताऊंगी, अभी मैं यहाँ पर आपको एजेंसी का नाम बता देती हूँ, स्पेस एक्स ने। ठीक है, अगर हम इसके बारे में देखते हैं, एक्स थ्री मिशन है, मिशन का नाम, लॉन्च हुआ है स्पेस एक्स के द्वारा। यही क्वेश्चन पूछा गया था, किसके द्वारा लॉन्च किया गया, किस अंतरिक्ष एजेंसी के द्वारा लॉन्च हुआ है, फाल्कन नाइन रॉकेट के द्वारा लॉन्च हुआ है यूएसए के कैनेडी स्पेस सेंटर से। क्रू ड्रैगन कैप्सूल जिसे फ्रीडम नाम दिया गया को फाल्कन नाइन रॉकेट के ऊपर अंतरिक्ष में भेजा गया। नेक्स्ट है, इसरो ने अपना दूसरा स्पेस पोर्ट लॉन्च पैड कहाँ स्थापित करेगा? तो ये करेगा तमिलनाडु में। ठीक, इसरो का दूसरा स्पेस पोर्ट तमिलनाडु के कुलशेखरपट्टनम में स्थापित किया गया। श्रीहरिकोटा में सतीश धवन अंतरिक्ष केंद्र इसरो का पहला अंतरिक्ष बंदरगाह उपग्रह प्रक्षेपण स्थल है। पहला तो बता है आपको, या फिर चलो मैंने बता दिया, दूसरा अब तमिलनाडु में बनेगा। ठीक है, नेक्स्ट है, लूपेक्स चंद्र मिशन पर कौन सी अंतरिक्ष एजेंसी भारतीय अंतरिक्ष अनुसंधान संगठन के साथ सहयोग कर रही है, मतलब कोलैबोरेट कर रही है? तो वो कर रही है जापान एरोस्पेस एक्सप्लोरेशन एजेंसी। इसके बारे में थोड़ा देखते हैं। LUPEX the lunar polar exploration mission या फिर चंद्रयान फोर भारतीय अंतरिक्ष अनुसंधान संगठन इसरो और JAXA Japan aerospace exploration agency द्वारा एक नियोजित संयुक्त चंद्र मिशन है। मिशन चंद्रमा के दक्षिणी ध्रुव क्षेत्र का पता लगाने के लिए 2026 से पहले एक मानव रहित चंद्र लैंडर और रोवर भेजेगा। ठीक, नेक्स्ट है, भारत की पहली वाणिज्यिक अंतरिक्ष स्थितिजनक जागरूकता वेधशाला किस राज्य में स्थापित की जाएगी? स्पेस सिचुएशनल अवेयरनेस ऑब्जर्वेटरी कौन से स्टेट में स्थापित की जाएगी? क्वेश्चन ये पूछ रखा है, उत्तराखंड में। ठीक, नेक्स्ट है, मई 2023 में इसरो ने अपना पहला दूसरी पीढ़ी का नेविगेशन सैटेलाइट लॉन्च किया। इसका नाम क्या है? इसका नाम है N V S zero one. N V S zero one satellite तो ये लॉन्च हुआ इसरो के द्वारा, लॉन्च हुआ G S L V F twelve rocket. ठीक, जी एस एल वी की फुल फॉर्म यहाँ आप देख सकते हैं, मैंने लिखी है, geosynchronous satellite launch vehicle. Launch हुआ है ये Satish Dhawan space centre in Sriharikota. इसका मेन उद्देश्य, ठीक है, आपसे पर्पस एम पूछा जा सकता है। इसका मेन उद्देश्य है भारतीय नक्षत्र सेवाओं के साथ नेविगेशन की निरंतरता को बढ़ाना, जिससे भारत और इसके आसपास के क्षेत्र में सटीक और रियल टाइम नेविगेशन प्रदान किया जा सके।
नेक्स्ट है, विक्रम साराभाई अंतरिक्ष केंद्र के नए निदेशक के रूप में किसे नियुक्त किया गया है? तो ये किया गया उन्नीकृष्णन नायर एस को। ठीक, नेक्स्ट है अपना 14 जुलाई 2023 को किस अंतरिक्ष एजेंसी ने चंद्रयान थ्री मिशन लॉन्च किया? तो इसरो ने किया। ठीक, तो इसके बारे में हम देखते हैं। चंद्रयान थ्री मिशन इसरो द्वारा लॉन्च हुआ है। लॉन्च हुआ है L V M three M four rocket के द्वारा। अगर हम एल वी एम थ्री को देखें वो लॉन्च व्हीकल मार्क थ्री है। लॉन्च डेट इसकी रही 14 जुलाई 2023। लॉन्च साइट रही Satish Dhawan space centre in Sriharikota जो कि आंध्र प्रदेश में है। इसका टोटल मास था 3900 केजी। टोटल कॉस्ट 615 करोड़ की रही। थीम था science of the moon. Theme बहुत इंपॉर्टेंट है और एम था चंद्रमा के दक्षिणी ध्रुव पर चंद्रयान थ्री की नरम लैंडिंग। ठीक, बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है सारे मिशन से रिलेटेड, बहुत इंपॉर्टेंट। इन सबको आप नोट कर लीजिए या फिर कहीं पे स्क्रीनशॉट लेते हुए चलना बहुत इंपॉर्टेंट आप लोग के एग्जाम के लिए। अगर वीडियो अच्छी लगी तो लाइक करना, चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। मिलते हैं अपनी नेक्स्ट वीडियो में।